e invoice को इंट्रोड्यूस किया गया था आज से तकरीबन छह महीने पहले रूल 48 सब रूल 4 के तहत, जिसमें यह कहा गया था कुछ स्पेसिफिक टैक्स पेयर्स हैं जिनके लिए e-invoice मैंडेटरी होगा। अब e invoice का मतलब ये नहीं है कि जो हम इनवॉइस होगा वो गवर्नमेंट के किसी वेबसाइट या पोर्टल पर जाके बनाएँगे, इसका प्रोसीजर थोड़ा अलग है। तो e-invoice को अभी हम समझेंगे और e-invoice के लिए हम ClearTax का सॉफ्टवेयर यूज कर सकते हैं, जिससे ये कॉम्प्लिकेटेड प्रोसीजर काफ़ी इजी हो जाएगा। तो आज से करीब छः महीने पहले फ़र्स्ट अक्टूबर को कहा गया था ऐसे टैक्स पेयर्स जिनका टर्नओवर 500 करोड़ से ज़्यादा होगा उनके लिए मैंडेटरी होगा। फिर कहा गया 100 करोड़ जनवरी से, और अब कहा गया है फ़र्स्ट अप्रैल से जिनका भी एग्रीगेट टर्नओवर 50 करोड़ से ज़्यादा होगा। अब ये एग्रीगेट टर्नओवर किस तरीके से कैलकुलेट किया जाता है, अगर आपको नहीं पता तो उसकी डिस्क्रिप्शन में आपको एक वीडियो का लिंक मिल जाएगा जहां पर हमने पुरानी वीडियोस में डिस्कस किया हुआ है। और ये कौन से ईयर का टर्नओवर हम देखेंगे, तो ये हम टर्नओवर देखेंगे पिछले साल का, यानी कि फाइनेंशियल ईयर 2021 का जो अभी चल रहा है, जो 31 मार्च को एंड हो जाएगा। अब इसका प्रोसीजर देखते हैं, क्या प्रोसीजर है e-invoice जनरेट करने का। तो गवर्नमेंट ने कहा है कि भाई उन्होंने एक फॉर्मेट दिया है, एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट है, उस स्टैंडर्ड फॉर्मेट में ही हमें इनवॉइस बनाना पड़ेगा। तो अभी जो लोग पेपर पे इनवॉइस बनाते थे या किसी सॉफ्टवेयर में बनाते थे या किसी एक्सेल में बनाते थे, तो वो इनवॉइस नहीं चलेगा। एक स्पेसिफिक स्टैंडर्ड फॉर्मेट में ही इनवॉइस बनाना पड़ेगा। और उस और कैसे बनेगा अभी हम देखेंगे। और इस स्टैंडर्ड फॉर्मेट में जो इनवॉइस बनेगा इसे हमें अपलोड करना होगा एक वेबसाइट में। गवर्नमेंट ने कई सारी वेबसाइट्स हैं जिन्हें ये अथॉरिटी दे रखी है और उन्हें कहते हैं आईआरपी, यानी कि इनवॉइस रजिस्ट्रेशन पोर्टल। तो जो भी रजिस्टर्ड पोर्टल है जिसे गवर्नमेंट ने ऑथराइज कर रखा है, उस आईआरपी की वेबसाइट में जाके आप उस स्टैंडर्ड फॉर्मेट के इनवॉइस को अपलोड करेंगे। वो आईआरपी पोर्टल जिस स्टैंडर्ड में आपका इनवॉइस होगा उसे रीड करेगा, उसमें जो भी डिटेल्स होंगी उन्हें वेरीफाई करेगा और उसे डिजिटली साइन करके आपको दे देगा, यानी कि आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। और उस इनवॉइस में जब आप देखेंगे तो उसमें एक आईआरएन नंबर यानी कि इनवॉइस रेफरेंस नंबर, जो कि यूनिक नंबर होता है, जिससे कोई भी पर्सन उस इनवॉइस को वेरीफाई कर सकता है, और साथ ही क्यूआर कोड होगा तो वो भी वेरिफिकेशन के लिए होगा और ये आपको मिल जाएगा। तब हम कहेंगे कि भाई ये जो आपका इनवॉइस है ये e-invoice बन गया है और आप उसको यूज कर सकते हैं। लेकिन ये प्रोसीजर जितना दिखने में इजी लग रहा है एक्चुअल में उतना है नहीं।
क्यों नहीं है? देखिए, एक तो जो e invoice है वो हर इनवॉइस के लिए नहीं है, कुछ स्पेशल टाइप के इनवॉइस हैं उन्हीं के लिए मैंडेटरी है, कुछ के लिए मैंडेटरी नहीं है, तो वो हम देखेंगे। तो आपको ये पता होना चाहिए कि कौन से इनवॉइस आपको इस फॉर्मेट में बनाने हैं और कौन से नहीं बनाने हैं। और जब आप आईआरपी पोर्टल पर इनवॉइस अपलोड करते हैं, देखिए इनवॉइस तो आपने अपलोड कर दिया, यहां पर ये जो इनवॉइस होता है सिर्फ एक दिन के लिए रहता है, यानी कि विद इन 24 आवर्स अगर आपको कोई चेंज करना है तो आप कर सकते हैं। उस इनवॉइस को अगर आपको अमेंड करना है तो 24 आवर्स के अंदर कर सकते हैं। उसके बाद अगर आपको करना है तो आप आईआरपी पोर्टल पे उसे चेंज नहीं कर पाएंगे। अगर आप उसको चेंज करते हैं तो फिर आपको अपने GST के पोर्टल पर जाके चेंज करना पड़ेगा, तो ये एक प्रॉब्लम आती है यहाँ पर। लेकिन अगर आप ClearTax का e invoice का सॉफ्टवेयर यूज करते हैं तो वहां पर क्या बेनिफिट है, जो भी रिकॉर्ड रहेगा आपका, जो भी आप e invoice बनाएंगे उसका रिकॉर्ड 8 इयर्स तक रहेगा। आप 8 इयर्स तक चेक कर सकते हैं पिछले 8 साल में किस किस दिन में आपने कौन कौन से e invoice बनाए थे। और भी काफी इसके अमेजिंग फीचर्स हैं। तो अब देख लेते हैं किसके लिए जरूरी है और किसके लिए जरूरी नहीं है। अगर हम बात करें e invoice मैंडेटरी किसके लिए है, तो जो भी बी टू बी इनवॉइसेज होंगे उनके लिए मैंडेटरी है। अगर कोई डेबिट नोट है, क्रेडिट नोट है जो कि बी टू बी सप्लाई से रिलेटेड है तो ये मैंडेटरी है। अगर कोई एक्सपोर्ट इनवॉइस है तो भी ये मैंडेटरी है। अगर बी टू बी इनवॉइस को रिवाइज किया गया है तो भी ये मैंडेटरी है। लेकिन इसमें कौन-कौन से एग्जेम्प्ट है जिनके लिए हमें e invoice जरूरत नहीं है, अगर हम उसमें e invoice बनाते हैं तो एक्सेप्ट ही नहीं करेगा। एक तो है बी टू सी सप्लाई जो होंगी उनके लिए e invoice नहीं बना सकते, लेकिन बी टू सी के लिए यह कहा गया है कि आपको अपने इनवॉइस में क्यू आर कोड जरूर मेंशन करना होगा। कौन सा क्यू आर कोड? ताकि अगर कस्टमर आपको डिजिटली पेमेंट करना चाहे तो कर सके, ये मैंडेटरी है। लेकिन अगर कोई डेबिट नोट है, कोई क्रेडिट नोट है जो कि अनरजिस्टर्ड पर्सन का है, उसके लिए भी जरूरी नहीं है कि आप e invoice बनाएं। अगर कोई गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी है या कोई पैसेंजर ट्रांसपोर्ट के बिजनेस में है तो उनके लिए भी e invoice जरूरी नहीं है, वो इनवॉइस नहीं बना सकते। अगर कोई बैंक है, कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, कोई इंश्योरेंस कंपनी है, या फिर स्पेशल इकोनॉमिक जोन जो गवर्नमेंट ने डिफाइन कर रखे हैं, उस स्पेशल इकोनॉमिक जोन में कोई यूनिट है, कोई बिजनेस है, उसको भी e invoice बनाना जरूरी नहीं है, चाहे उसका टर्नओवर 50 करोड़ से ज्यादा होता हो। लेकिन ध्यान रखने वाली बात यह है, अगर कोई एसईजेड डेवलपर है जो उस स्पेशल इकोनॉमिक जोन डेवलपर की डेफिनेशन में आता है तो उसके लिए e invoice मैंडेटरी है, लेकिन एसईजेड यूनिट है तो मैंडेटरी नहीं है। इसके अलावा अगर हम रिसीट वाउचर बनाते हैं, अगर हम एडवांस पेमेंट रिसीव कर लेते हैं, तो होता है ना, अगर आपको पता होगा सर्विसेज के केस में अगर हम एडवांस में रिसीव कर लेते हैं कोई अमाउंट तो उस पर भी हमें GST पे करना पड़ता है। तो अगर रिसीट वाउचर आपने बनाया है या पेमेंट वाउचर बनाया है, उसके लिए भी e invoice मैंडेटरी नहीं है।
तो अब हमें सबसे पहले जब e invoice बनाते हैं तो ये कैटेगराइजेशन करना बहुत ज़रूरी है। और अब जानते हैं कि ये जो स्टैंडर्ड फॉर्मेट में invoice की हम बात कर रहे थे ये कैसे बनेगा। तो इसके लिए गवर्नमेंट ने कह रखा है कि भाई उन्होंने एक एक्सेल यूटिलिटी है, एक एक्सेल यूटिलिटी बना रखी है। उस एक्सेल यूटिलिटी में चाहें तो आप मैनुअली invoice बना सकते हैं, लेकिन जब आप invoice मैनुअली बनाएंगे उस एक्सेल यूटिलिटी में, एक तो बहुत टाइम कंज्यूमिंग है और गलती के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि हो सकता है उसमें प्लेस ऑफ सप्लाई गलत मेंशन हो जाए, invoice नंबर का फॉर्मेट गलत हो जाए, डेट गलत डल जाए, रजिस्ट्रेशन नंबर गलत डल जाए, या एच एस एन कोड में कोई गड़बड़ हो जाए, टैक्स कैलकुलेशन में कोई गड़बड़ हो जाए, तो काफ़ी प्रॉब्लम आती है। इसके लिए आप ClearTax का सॉफ्टवेयर यूज़ कर सकते हैं, जिसके बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा हैं। एक तो बेनिफिट ये है कि अगर आप इसे चाहें तो अपने ईआरपी software जो आप यूज़ करते हैं, फॉर एग्जांपल आप टैली यूज़ करते हैं, आप सैप यूज़ करते हैं, जी आप जो भी आप सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं अकाउंटिंग के लिए, आप उससे डायरेक्टली इंटीग्रेट कर सकते हैं। तो जो भी बी टू बी invoice होगा वो ऑटोमेटिकली e invoice बन जाएगा, जो बी टू सी होगा उसका नहीं बनेगा। तो ये ClearTax के सॉफ्टवेयर के थ्रू आप तुरंत इसको, अ, ई आर पी के साथ अपना, अ, अटैच कर सकते हैं, जो भी आप ई आर पी software आप यूज़ करते हैं। या फिर अगर आप ई आर पी यूज़ नहीं कर रहे तो आप इनकी वेबसाइट में जाके भी अपने invoice की डिटेल्स दे सकते हैं, तो आपका e invoice ऑटोमेटिकली बन जाएगा। अब इसको सेटअप करना बहुत इजी है। आप ClearTax को विद इन थ्री मिनट्स आप सेटअप कर सकते हैं, किसी भी ईआरपी से कनेक्ट करिए और twenty four into seven, yes, कभी भी आप इनको सपोर्ट सर्विस का बेनिफिट आप ले सकते हैं। और बेनिफिट आपको ये मिलता है कि यहाँ पर जो भी आपका डेटा रहेगा ये पिछले आठ साल तक का डेटा आप एक्सेस कर सकते हैं, प्रॉपर सेव रहेगा। और यहाँ पर आपको कस्टमाइज्ड रिपोर्ट्स मिलेंगी जिससे कि आप अपना डेटा रिकंसाइल कर सकते हैं और आप इसे चाहें तो ई वे बिल के साथ भी इंटीग्रेट कर सकते हैं, जिससे कि आपको ई वे बिल बनाने में भी आसानी हो जाएगी। दूसरा कि अगर आप e-invoice बनाते हैं तो आपकी जो G S T R one होगी वो भी ऑटोमेटिकली फिल्ड हो जाएगी, तो उसमें जो डिटेल्स होगी वो भी ऑटोमेटिकली आ जाएगी, उससे आप इसे कनेक्ट कर सकते हो और बहुत Affordable है और ClearTax डिस्काउंट भी ऑफर कर रहा है अभी। तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेंगे, आप वहां से एक्सेस कर सकते हैं। और e-invoice ज़रूरी थोड़ा ना हमेशा हमें करेंगे, हो सकता है हम जो परचेस कर रहे हैं वो सामने वाले पर्सन के लिए e-invoice ज़रूरी हो, और जो भी हमारे इनवर्ड सप्लाई होगी उसके जो e-invoice होंगे उसको भी ये बहुत आसानी से रिकंसाइल करता है, उसका भी ट्रैक रिकॉर्ड रखता है, जिससे कि आप इनपुट टैक्स क्रेडिट की जब कैलकुलेशन करेंगे वहां पर भी आपको काफ़ी आसानी होगी। इसके अलावा इनका जो पोर्टल है क्लियर टैक्स का, वहाँ पर अगर आप कोई गलती करते हैं तो जो भी वैलिडेशंस हैं, जो भी इनकरेक्शंस हैं, वो आपको स्क्रीन पर इस तरीके से नज़र आ जाती है, जिससे कि चाहे फॉर एग्जांपल आपकी टैक्स कैलकुलेशन में गलती है, या आपने invoice डेट या invoice नंबर सीरीज में कोई गड़बड़ कर दी, आपने GST नंबर कोई गलत डाल दिया, तो ये ऑटोमेटिकली स्क्रीन पे आपको डेटा को रिव्यू करके बता देगा कि आपके किस सेक्शन में या कि, मतलब किस पॉइंट में आपकी गलती है, जिससे कि आप उसको रेक्टिफाई कर सकते हैं। तो इन केस अगर आप इस सॉफ्टवेयर में इंटरेस्टेड हैं या आप अगर क्लियर टैक्स के पार्टनरशिप प्रोग्राम में इंटरेस्टेड हैं जिससे कि आप इसे रेफर करके अर्न कर सकते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक्स दे रखे हैं, वहां पर इसे एक्सेस करिए। और e-Invoicing के बजाय अगर आपको नॉर्मल सप्लाई के लिए भी, नॉर्मल कैलकुलेशंस के लिए भी, रिकंसिलिएशन के लिए भी अगर आपको, अ, GST के लिए ज़रूरत है किसी सॉफ्टवेयर की, तो आप क्लियर टैक्स को ज़रूर इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसका डेमो भी ले सकते हैं। तो इन केस अगर आपके कोई भी डाउट होते हैं GST के किसी भी टॉपिक से रिलेटेड, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख सकते हैं।